नमस्कार MV health tips channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसी टिप्स, ऐसी जानकारी लेकर आते हैं जो आपके लिए जानना बेहद इंपॉर्टेंट और आपके लिए लाभदायक साबित होते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज के ज़माने में गोरे लोगों को बहुत ज़्यादा अहमियत दी जाती है। जी हाँ दोस्तों, शादी विवाह में जब भी लड़की देखने की बात आती है, यही सब घर वालों की इच्छा रहती है और लड़के की भी यही इच्छा रहती है कि लड़की गोरी हो। जी हाँ दोस्तों, हमारे यहाँ गोरे रंग को लेकर लोगों का आकर्षण इतना ज़्यादा है। जी हाँ दोस्तों, कि लोग गोरे होने के लिए तरह तरह के कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करते हैं और हर वो प्रयास करते हैं जिससे वह गोरे हो सके। जी हाँ दोस्तों, आप अपने रंग को गोरा करने के लिए तरह तरह के कॉस्मेटिक्स का इस्तेमाल करते हैं। यदि आप बाहर के कॉस्मेटिक्स का इस्तेमाल करते थक चुके हो तो चलिए दोस्तों, आइए अब मैं आपको घरेलू नुस्खों के बारे में बताती हूँ। ये घरेलू नुस्खे आपकी स्किन को हेल्दी, ग्लोइंग और त्वचा को गोरे रंग में बदल सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपको कुछ ऐसे नुस्खों के बारे में बता रही हूँ जो आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक साबित हो सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप अगर हमारे बताए गए उपायों पे प्रयोग करेंगे तो आपका रंग बेहद गोरा हो सकता है बिना किसी साइड इफेक्ट के। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपको कितने सारे उपायों के बारे में बता रही हूँ। आप कोई भी एक उपाय का प्रयोग कर कर यह कार्य कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, आपका मैं वक्त ज़ाया ना करते हुए उपाय की ओर बढ़ती हूँ और आपको पहला उपाय बताती हूँ। जी हाँ दोस्तों, पहला उपाय आप अंडे से कर सकते हैं। अंडे के पीले भाग यानी जर्दी को चेहरे पर लगाने से रंग गोरा हो जाता है। अंडे में शहद व नींबू मिलाकर लगाएं तो आपको एक फेस पैक की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। जब यह पैक सूख जाए तो इसे ठंडे पानी से चेहरा धो ले, स्किन ग्लो करने लगेगी और आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सफ़ेद भी होने लगेगी कुछ ही दिनों में। जी हाँ दोस्तों, यदि आप इसे सात दिन तक इस्तेमाल करेंगे तो आपकी स्किन ग्लो करने लगेगी। जी हाँ दोस्तों, दूध और केसर का भी प्रयोग आप कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यदि आपकी स्किन की केयर करने के लिए आपके पास एक्स्ट्रा टाइम निकल पाता है तो आप दूध और केसर का प्रयोग करें। थोड़े से दूध में केसर की पत्तियों को उसे पीस लें। इस दूध से चेहरे की मसाज करें और इसे कुछ देर तक ऐसे ही लगा रहने दें। फिर चेहरे को अच्छी तरह से धो लें। रंग आपका निखर जाएगा और आपके फेस पे कुछ अलग ही ग्लो आएगा कि लोग भी आपसे पूछेंगे कि आपके फेस पर क्या हुआ है। जी हाँ दोस्तों, कि आपने कौन सी क्रीम, कौन सा प्रोडक्ट यूज़ किया है, आपका फेस इतना चमचमाने लगता है। संतरे के जरिए भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि संतरा विटामिन सी से भरपूर होता है, इसे स्किन के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। संतरा खाने और लगाने से त्वचा बहुत सेहतमंद रहती है। त्वचा का रंग निखारने के लिए रोजाना एक संतरे का प्रयोग आपको करना चाहिए। संतरे का रस अपने चेहरे पर लगाएं और चेहरा चमचमाने लगेगा और फिर उसे सूखने पर उसे धो ले। यदि चेहरे पर दाग धब्बे हैं तो संतरे के छिलके का प्रयोग आप कर सकते हैं।
संतरे के छिलके को छांव में रखकर सुखाकर उसका पाउडर बना लें। यह पाउडर एक चम्मच कच्चे दूध के साथ मिलाकर अपने चेहरे पर लगाएं। आपका रंग अपने आप ग्लो करने लगेगा और आपका एकदम चेहरा चमचमाने लगेगा। जी हाँ दोस्तों, कच्चे दूध से भी आप अपना रंग साफ कर सकते हैं। कच्चा दूध के लिए टोनर का काम करता है। कच्चे दूध का चेहरे पर हल्के हाथों से मसाज करें, सूखने पर चेहरा धो लें, रंग आपका गोरा हो जाएगा कुछ ही हफ्तों में। जी हाँ दोस्तों, पपीते के जरिए भी आप अपना रंग गोरा कर सकते हैं। वैसे तो पपीते की तासीर गर्म माना जाता है, लेकिन स्किन के लिए यह बहुत फायदेमंद होता है। इससे भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन ए होता है। इससे पपीता खाना बहुत जरूरी होता है स्वास्थ्य के लिए, इसलिए पपीता खाने के साथ साथ इसे लगाने से भी अनेक लाभ होते हैं। स्किन को गोरा बनाने के लिए एक पपीते का टुकड़ा पीस लें, ऐसे गाढ़ा पेस्ट बनाकर अपने चेहरे पर लगाएं। एक घंटे तक इस पेस्ट को लगा रहने दें और एक घंटे बाद आपको इस चेहरे को धो लेना है। इसे आप नियमित रूप से सेवन करेंगे तो आपका चेहरा गोरा होने लगेगा और आपका रंग भी साफ हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, शहद शहद भी त्वचा के लिए टॉनिक का काम करता है। शहद खाने से और लगाने से स्किन ग्लो करने लगती है। स्किन को गोरा बनाने के लिए एक छोटा चम्मच शहद लें और उसे चेहरे पर लगा लें। हल्के हाथों से मसाज करें और कुछ देर के लिए इसे छोड़ दें। सूखने पर चेहरा धो लें। ऐसा कम से कम आप एक दो दिन में दो बार कर सकते हैं। दो हफ्ते में आपकी स्किन का चेहरा का रंग बदल जाएगा और आपकी स्किन साफ हो जाएगी। तो दोस्तों, आप भी सब इन उपायों का इस्तेमाल कर सकते हैं और आप भी अपने चेहरे को गोरा बना सकते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। लौटेंगे एक नए टिप्स एक नए वीडियो के साथ। दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें और मेरे इस चैनल को और इस वीडियो को लाइक जरूर करें, क्योंकि हमें कुछ ऐसे ही वीडियोस बनाने की प्रेरणा मिलती रहती है।